वही बारा में चल रहा है किसान आंदोलन में पुलिस जवानों ने कहा कि ऐसा ना हो कि किसान आंदोलन अगर लंबा चला तो हमें मंगल पांडे पैदा करना पड़े संयुक किसान मोचा के बैनल तरी शुक्रवार को नरेश मीना ने कोट रोट पर नीजी रेस्टोरेंड में प्रेशवारता की प्रेशवारता में किसान नेता दीन बंदू धाकर ने केंद्र सरकार द्वारा किये गए तीन काले कानूनों और किसान आंदोलन के बारे में बताया इस दोरान धाकर ने कहा कि केंद्र सरकार किसान हितैशी नहीं है या तीनों काले कानून लगा कर किसानों के साथ कुठारा घात कर रही है रमेश मीना ने बताया कि किसान कुरित देश में आंदोलन रथ है इसके बावजूत केन सरकार की ओर से तीनों काले कानून को वापस नहीं लिया जा रहा है किसानों पर अत्याचार किया जा रहा है किसानों को अलगावादी बता कर अप्मानित किया जा रहा है किसान महापंचात के पदेश रंगतन मंतरी बजरंगराल मीना ने प्रेशवारता में कहा कि से सरकारे आई और गई, किसी भी सरकार ने किसानों का भला नहीं किया अगर कोई सरकार किसानों का हाथ से 10% देते हैं तो दूसरे हाथ से 20% वापस ले लेती हैं सरकारों द्वारा हर जगा किसानों का शोषन किया जा रहा है किसान नेता नरेश मीडा ने कहा कि किसान मोर्चा ने 26 जनवरी गंतन दिवस पर परेड का आवान किया तो आपके 12 का बेटा सबसे पहले उस परेड में दिल्ली पहुँचा और लाल के लिए तक गया राकेश टिकैत के साथ लाठिया वगोलिया से उन्हें दवाने की कुशिश की गई तभी में टिकैत के साथ था राजस्तान में किसान आंदोलन को मजबूत किया पूर्वी और पस्चिमी राजस्तान में बड़ी बड़ी पंचायत हो चुकी है और हो रही है, यहाँ वो जब अर्दस चक्का जाम किये, हाडवती के किसान मौझूद है, राजस्तान में सबसे जादा इंकम श्रोत खेती बाड़ी का है, किसानों द्वारा बड़ी किसान पंचायत करने का इरादा है, लेकिन अभी फिलाल किसान खेती में व्यस्त होने के का या पंचायत अप्रेल तक करने का मानस है, किसानों को जगाने के लिए गाउ गाउ चोपाले आयोजित कर, किसानों को जागरुक किया जाएगा, इसमें किसानों को केन सरकार द्वारा, किसानों पर्थोपे गेतीन काले कानूनों के बारे में बताये जाएगा, और किसानों क यह कुछ समय बात पंचायत के चुनाव होने को है किसानों की बात को जबमेदारी से रखा जाएगा और किसानों के हिदमें बात करें है आपको बतादे की वोटेनी अन्यता चुनाओक वाइसकार शेह के लिए आजादी कांभी कि को लेकर हमने बारा में भी एक योजनाबत तरीके सामी सांदलों को चलाने बाले हैं और उसके लिए हम बहुत बड़ी महापंचाइट बारा में करेंगे लेकिन आज बारा में हमारी फसलें कटने लग गई है किसान खेतों में वेस्त है ऐसे में हमें सोच रहें कि अभी हम कु हुआ बहुत बड़ी किसान महापंचे बूलाएंगी जिसमें राष्ट किसान नेता हुग हम यहां बुलाकर उनका ठीशानों के साभ एक्सानों के बीच में लाकर उनकी अपनी भाथ रखाएंगे यह जो किसान बिल है यह सोट रूप में आपसे इतना सा कहूंगा कि कॉंटेक्ट पे देने का है जिस तरह से रेल्वे को नीजी हातों में दिया जा रहा है जिस तरह से इसकुलों को सिक्सा को नीजी हातों में देने के प्लानिंग चल रही है जिस तरह बिजली को नीजी हातो में दिया जा रहा हुआ वहां वह देश का मुशा है आपको ओंटक्ट फार्म Index वे सब्सक्रार क कुछ किसान की पहले अमरिका में लाई गयी थी और अमेरिका में किसान मर गया है मजदूर मर गया है इसका फाइदा को कुछ गिंटी के जो कॉपरेट घान है उन्हीं को मिलना वाला है एक तरह से यह कुछ कंपनियों के हातों में सारा माल को देने की यह प्लानिंग है जिसका हम विरोध कर रहे हैं सरकार कहती है कि इसमें कई अलगाववादी संग्तन दूसरे जो इसमें जोड़े हुए है मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूँ इस सरकार में जब कोई मुसलमान टोपी और दाड़ी वाला दिखता है तो इसको उनकी नजर में आतंवादी दिखते हैं आज के इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं हमारे साथ